Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि आप सबको पता है, ये हमारी HUMAN RESOURCE MANAGEMENT यानी एचआरएम की सीरीज़ चल रही है, जिसमें आज हम CHAPTER-4 का लास्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जो कि है टाइप्स ऑफ इंटरव्यू। जो भी कंपनीज इंटरव्यू कंडक्ट कराती है तो वो उस जो इंटरव्यू होता है वो कितने तरीके का होता है। तो बेसिकली जो इंटरव्यू है वो फोर तरीके का होता है। आज हम इन चारों को डिटेल में पढ़ेंगे। पहला जो टाइप होता है वो होता है preliminary interview. Okay, it is a short duration interview to set see the worth of a candidate. Its main objective is to eliminate of unqualified candidate. It is stand up stand up interview. ठीक है, जो पहला होता है प्रिलिमिनरी इंटरव्यू, ये बेसिकली बहुत ही छोटा सा इंटरव्यू होता है और इसमें जो भी कंपनीज होती है वो कैंडिडेट के बारे में थोड़ा बहुत कुछ चीज़ें जानती है। इनका जो मेन मोटिव होता है ये इंटरव्यू कराने का वो होता है कि जो भी अनक्वालिफाइड कैंडिडेट हैं वो उनको निकाल सके। ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा लोग इंटरव्यू देने आते हैं तो कंपनी के लिए पॉसिबल नहीं है कि उन सारे कैंडिडेट से वो इतनी देर देर तक के लिए इंटरव्यू ले सके। इसलिए जो ये पहला इंटरव्यू लेती है वो बहुत ही छोटे समय का इंटरव्यू होता है और इसमें ऐसे पर्सन जो कि अनक्वालिफाइड हैं, उस जॉब को नहीं कर सकते हैं, उस जॉब के रिक्वायरमेंट के हिसाब से उनकी क्वालिफिकेशन नहीं है, तो कंपनी क्या कर सकती करती है, उनको अनक्वालिफाइड कर देती है, उनको एलिमिनेट कर देती है, मतलब उस राउंड के बाद वो बाहर हो जाते हैं। ठीक, अब जो नेक्स्ट होता है वो होता है planned interview. It follow a definite plan of action that is a formulated pattern. It is based on assumption that to be more effective very every detail must be worked out in advance. It has a set of specific question to be asked or pre-arranged sequence of question. It is also called structured pattern और guided interview. जैसा कि देखिए जो दूसरा है प्लान्ड इंटरव्यू, इसको हम लोग स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू, पैटर्न इंटरव्यू और गाइडेड इंटरव्यू भी बोल सकते हैं। ये जो होता है, जैसा कि हम लोग को नाम से ही समझ में आता है, पूरा प्री प्लान्ड इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू कंडक्ट कराने से पहले कंपनी सारी चीज़ें प्लान कर चुकी होती है कि उसको कब इंटरव्यू लेना है, कैसे इंटरव्यू लेना है, किसके द्वारा इंटरव्यू कंडक्ट करवाना है, कहाँ इंटरव्यू लेना है, कितनी देर का इंटरव्यू लेना है, इंटरव्यू में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इवन वो भी प्री डिसाइडेड होता है। और ये बेसिकली क्या होता है, इसमें किसी भी तरीके का कोई भी कुछ नहीं होता है। इसमें कैंडिडेट आते हैं और जो इंटरव्यूअर है वो डायरेक्ट क्या करता है, उनसे क्वेश्चन पुटअप करता है और उनके नॉलेज को चेक करता है। जो आपका थर्ड टाइप था वो है non directive interview. In this candidate are given opportunities to reveal interest than answering a lot of question.
It may reveal much about goals, interest, competitive. Such interviews are stated by putting candidate at ease. देखिए जो थर्ड टाइप का है नॉन डायरेक्टिव इंटरव्यू, इसमें जो भी इंटरव्यूअर होते हैं वो हमारे इंटरव्यूई से क्या करते हैं, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पुटअप नहीं करते हैं। उसमें क्या होते हैं, वो उनको चांसेस देते हैं कि जो आपका इंटरेस्ट है, जिसमें आप ची-, आप लोगों को ज़्यादा मन लगता है, आप उसके बारे में बताइए, चाहे वो आपका गोल्स हो, चाहे वो आपका किसी भी तरीके का इंटरेस्ट हो, मतलब कुछ भी हो, वो कैंडिडेट अब उसके बारे में क्या करते हैं, इंटरव्यूअर को बताते हैं, ठीक है। जो देखिए लास्ट टाइप है वो आपका डेप्थ इंटरव्यू, ठीक है। ये हमारे जो इंटरव्यू का टाइप है वो हमारा लास्ट टाइप है depth interview. It is use to go into more detail और a particular subject topic which is very important for taking correct decision. ये सबसे आखिरी टाइप का इंटरव्यू होता है जिसमें कि जो कंपनी होती है वो बहुत ही ज़्यादा डिटेल में कैंडिडेट से क्वेश्चन पूछती है ताकि वो उनके नॉलेज के बारे में जान पाए, उनके अंडरस्टैंडिंग के बारे में जान पाए, और जिसकी मदद से क्या कंपनी क्या करती है, सही सही डिसीज़न लेती है कि उसको उस पर्सन को हायर करना है या फिर नहीं करना है। तो बेसिकली जो हमारा ये टॉपिक था यहीं तक था। होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। फिर भी किसी को कहीं कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much. Please like, subscribe and share my channel. किसी को इस सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स परचेज़ करने हो तो वो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकता है। Thank you.